बुद्ध भगवान एक गाउं में उपदेश देने जा रहे थे। उन्होंने कहा कि हर किशी को धर्ती माता की तरह सहन सीलता तथा समासाली होना चाहिए। क्रोध ऐसी आग है जिसमें क्रोध करने वाला दूसरों को जलाएगा तथा खुद भी जल जाएगा। सबा में सभी स्यांत बुद्ध की वानी सुन रहे थे। लेकिन वहां संभाव से ही अतिक रोधित एक ऐसा वैक्ती भी बैठा था जिसे ये सारी बाते बेफाल्तु की लग रही थी। वह कुछ देर ये सब सुनता रहा। फिर अचानक ही आग बबुला होकर बोलने लगा। तुम पाखंडी हो। बड़ी-बड़ी बाते करना ही तुम्हारा काम है। तुम लोगों को भरमित कर रहे हो। तुम्हारी ये बाते आज के समय में कोई माइने नहीं रकती। ऐसे कूट वचन सुनकर भी बुद श्यांत रहे। अपनी बातों से नहीं तो वह दुखी हुए नहीं कोई परतिकिरिया की। यह देखकर वह व्यक्ति और भी क्रोधित हो गया। और उसने बुद के मुँपर थूख दिया और चला गया। अगले दिन जब उस व्यक्ति का करोध स्यांत हुआ तो अपने बुरे विवहार के कारण पच्तावे की आग में जलने लगा। और वहां उन्होंने ढूंडता हुआ उसी सिथान पर पहुँचा। पर बुद कहां मिलते वह तो अपने सिश्यों के साथ पास वाले एक अन्य गाओं में निकल चुके व्यक्ति ने बुद के बारे में लोगों से पूछा। और ढूंडते ढूंडते जहां बुद पर वचन दे रहे थे वहां पहुँच गए। उन्हें देखा कि वह उनके चरणों में गिर पड़े और बोला मुझे समा कीजिये परभू। बुद ने पूछा कोन हो भाई तुम्हें क्या हुआ है क्यों समा मांग रहे हो। उसने कहा क्या आप भूल गए मैं वही हूँ जिसने कल आपके साथ भूत बुरा वेवहर किया था। मैं सर्मिंदा हूँ मैं मेरे दूष्ट आचरण की समायाचना करने आया हूँ। बुगवान बुद प्रेम पुरुवक कहा बीता हुआ कल तो मैं वही छोड़ कर आ गया और तुम्हें अभी भी वही अटके हुए हो। तुम्हें अपनी गलती का अभास हो गया। तुम्हें पस्चताप कर लिया। तुम्हें निर्मल हो चुके हो। अब तुम्हें आज में परवेश करो। बुरी बाते तथा बुरी गटनाए याद करते रहने से वरत्मान और भिविश्य दोनों बिगड जाते हैं। बीते हुए कल के कारण आज को मत बिगाडो। उस व्यक्ति का सारा बोज उतर गया। उसने भगवान बुद के चरणों में पढ़कर करो तयाग तथा समासीलता का संकलप लिया। बुद ने उसके मस्तिक्स पर आशिस का हाथ रखा। उस दिन से उसमें प्रिवर्तन आ गया। और उसके जीवन में सत्य प्रेम वे करोणा की धारा बहने लगी। मित्रो भूत बार हम भूत में की गई किसी गलती के बारे में सोच कर बार बार दुखी होते हैं। और खुद को कोशते हैं। हमें ऐसा कभी नहीं करना चाहिए। गलती का बोध हो जाने पर हमें उसे कभी ने धोराने का संकलप लेना चाहिए। और एक नई उर्जा के साथ वरतमान को अच्छा बनाना चाहिए। तो दोस्तो हम अपने चैनल पर ऐसी ऐसी तमाम कहानिया लाते ही रहते हैं। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जूर कर लीजिए।